सो हेलो गाई सुवागत आप सभी का हमारी इस चैनल फैजलालमा ओफिचिल में और जो आज की इस वीडियो होने वाली है इस वीडियो मैं आपको बताने वालो हूँ तो वीडियो को देखों बिल्कुल एंड तक और साथी साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो वीडियो को लाइक कर देना वीडियो को स्टार्ट करते हैं सो गाइस देख सकते हैं यह सफ्ट्वेर का नाम है वंडर सेयर जो कि डॉक्टर फोन की तरफ से आता है और बात करें सफ्ट्वेर के बारे में यह बहुत ही चे फीचर्सस आपको प्रोवाइड कर देता है तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर सारी उप्शन को की ऑग ज estado helpfull होने वाले और बात करेंगे हैं जो हमारा जो में टॉपिक है जिसके बारे में हम बात करने वाले WhatsApp transfer के बारे में तो इसके बारे में बात करें तो यहां पर दूस्थ आप WhatsApp के साथ साथ जितने ही आपको Social Media je application है उन्स सभी के data तो देख सकते हो यहां पर वाटसट्र मेंस अकिका सब्सक्राइबाटरन कर सकते हैं एपने धिस fender में ओन अपना सुत कर सकते हैं था आपको फोन का data transfer करना है वो पहले वाले आपको USB में लगा देना है तो जैसे आप लगाएंगे जो आपको पहला फोन है old phone है उसका सबसे पहला आपको यहाँ पे input कर देना है अपने device को तो जैसे आप दोस्तो लगाएंगे कोई सा भी phone होगा तो जैसे मैंने यहाँ पे लगाया है तो देख सकते हैं मेरे MI का phone है तो पहले बोला है कि आपको यहाँ पर developer option यहाँ पर on करना पड़ेगा तो आपको पता होगा दोस्तो developer option कैसे on करते हैं अगर नहीं पता तो दोस्तो आपको setting के अंदर जाना है वहाँ पर about phone के अंदर built number होता है वहाँ पर दोस्तो अकर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पर आपका तीन चार और आपको क्लिक करना होता है आप डेवलपर option के अंदर आ जाएंगे तो देख सकते हैं तो यहाँ पर मेरा डेवलपर option आ चुका है तो इसली आपको इसको उपर क्लिक कर देना है तो जैसे आप करेंगे उसके बाद आपका भी फोन यहाँ पर connect हो जाएगा connect होने के बाद गई आपको next कर देना है easily यहाँ पर लिखाएगा no तो आपको no करने के बाद ही यहाँ पर क्यूंकि data जादा तेज़ ट्रांफर होगा उसके बाद आपको next कर देना है next करने के बाद यहाँ पर आपकी loading होने लग जाएगा no कर देख सेंगे आपकी बहुत सारी जितनी फाइल से सारी यहाँ पर लोडिंग होना इस चाट हो चुकी है और साथी साथ मैं यहाँ आपको कुछ यहाँ पर ऑप्षण देने वाले जिससे आपको करते रहने वीच में तो देख सकते पर पहला बाट कर देख सो कहा है पर अंदर आपको बैक अपको पराने फोन अपने चैट को करेंगे तो दुआ आपको यहां पर यहां पर यहां पर दोड़ा पर दोड़ा ना पर लोडिंग होना हो जाएगी वह निए घृ टैम लगने वाला है बट बिल्कुल आप सक्सेस्फुली अपने डाटा को ट्रांसफर कर पाओगे अपने निव फोन के अंदर और बहुत ही ज्यादा अच्छा अप्लिकेशन है जिससे आप डाउनलोड कर सकते हो स्की लिंक पर निचे डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड कर दी है उसके बाद दोस् आपको अपने प्राइमेरी फोन नंबर के अंदर अपना फोन नंबर दुवार आपको वैरिफाई करवाने हैं तो देख सकते दोस्तों यहां पना जल्दी से वार्टप ओपन कर लेता हूं जैसे ओपन करेंगे तो आपका लॉग आउट हो जाएगा ओटोमेटिकली तो ऑटोमेटिकशन हो चुका है यहां पर देख सकते हो दोस्तों बेक क रिस्टोर के उपार क्लिक कर देने जैसे हमें बताये गया है सोफवेर के अंदर सोफ्वेर हैं इल् Casey लीकलर को एकने को मिल रोकिक आइधनीuntमीं को कुष। हरा इसके तो आपको यह सारी चीजे करना है उसके बाद यहाँ पर नैक्स के उपर कलीक कर देना है तो देख सकते मैंने क्लिक कर दिया है तो यहाँ पर पर प्रोसेसिंग आपको login कर लेना है किसी new number से तो मैंने कर रहा है तो मैं यहाँ पर click कर देंगा है लोग इन successfully and continue तो आपको भी login कर लेना है अपने नए फोन के अंदर वर्च अप को उसके बाद यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यह पेशना कोटने है उनिग के बाद दोस्तों आई फोन हो चुका तो यह तक के अंदर मेरे यदिन आयप के अंदर और मैं आपको को दिखाता भी आपसे न प्सक्रविस के अंधर देख सेकने हैं वीडियें और लाइक कर देना को को देना te